जनुवा मानवत्ता का, हाँ यही तो है वह स्थान, दीज सीख जिनोंने धर्म की हमको तुलसी कबीर संत महान है, सस्कृत से सस्कृती हमारी हिंदी से हिंदोस्तान है, जो हमारी मात्रिभाशा है, बिखारी, केशब, धूशन जैसे कभियों ने हिंदी अपनाई, हिंदी का मह तो बहुत है, बात यह सब को समझाई, यही कारण है, यही कारण है, कि इन सब की विश्र में आज पहजान है, सस्कृत से सस्कृती हमारी हिंदी से हिंदोस्तान है, यह भाशा है जन्मानस की, जो हृदे से सब को जोड़ती है, आप लोग पी तो आपस में हिंदी में बात करत करते हो ना ये हमारी हिंदी भाशा है जो हटे से सब को जोड़ती है पढ़ा जाए इतिहास तो ये सब पर तक ये और मोड़ती है सर हिंदुस्तानी के दिल में हर हिंदुस्तानी के दिल में इसके लिए सम्मान है सस्कृत से सस्कती हमारी हिंदी से हिंदुस्तान है बात करें जो लिपी की तो बात ही इसकी निराली है जैसा लिखते वैसा बोले सर ने आपको बताया कि English में हम कुछ लिखते हैं और बोलते कुछ हैं C, H, E, F, Chef पढ़ते हैं लेकिन C, H से शुरू कर रहे हैं तो इसकी प्रोनांसीशन किसी और तरह से हिंदी में लेकर तो जो लिखते हो वो बोलते हो English में जो लिखते हैं वो कॉम बोला जाता है उसकी लिए रूल्स लगते हैं बात करें जो लिपी की तो बात ही इसकी निराली है जैसा लिखते वैसा बोले पूरा पुराना नाम इसी का पाली है, बुद्ध गौतम बुद्ध की रचना का भी इसी भाशा में ज्यान है, संस्कृत से संस्कृति हमारी हिंदी से हिंदोस्तान है, मुगल आय या आय गोरे सब को मार भगाया था, सारा भारत आपस में जब हिंदी से जुड़ पाया था, तभी तो हिंदी भाशा में ग कारण ही आपस में इनका नाता है मिर्चुल के जो रहते हैं तो भारत का होता निर्मान है सस्कृत से सस्कृती हमारी हिंदी से हिंदोस्तान है हिंदी में सीखें पढ़ना हम गाने हिंदी में गाते हैं एंगीश में गाते हो हिंदी में गाते हैं तो क्यों हिंदी अपनाने में सारे देश के संचार साधनों की यही तो एक जान है सस्कृत से सस्कृति हमारी हिंदी से हिंदोस्तान है छोड के हिंदी अंग्रेजी बोले इसी भारत की बात की है निराशा सीखो अन्य भशाओं को किसी को ग्रोथ नहीं करना इंग्रीश को भी रोध के लेके चलना है सीखो अन्य भाशाओं को पर अपनाओ अपनी भाशा दुनिया में बतलाओ सबको हिंदी से हमारी शान है संस्कृत से संस्कृती हमारी हिंदी से हिंदोस्तान है Thank you